नमस्कार मैं हूँ इशा भार्गाव स्वागत है आपका प्राइम उत्तर प्रदेश में तो रुख करते हैं उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर आगरा में नगर निगम में भारती जन्ता पार्टी का लगतार छे बार से कबजा रहा है इस बार भी भारती जन्ता पार्टी की महापौर प्रित्याशी हेमलता दिवाकर कुश्वाहा ने अपनी आतिहासिक जीत दर्ज की जीतने के बाद भारती जन्ता पार्टी के पताधिक पर्पारी कारिकरताओं ने पुश्पवर्शा का जश्न मनाया वहीं हेमलता दिवाकर को बधाई देने वालों का ताता लगा रहा हेमलता दिवाकर ने प्राइम टीवी से खास बातचीत में आगरा शहरवासियों को धन्यवाद दिया और शीर्स ने तत्वक की भी बनवास पर दो नहीं जनता को भरोसा था कि राकिश कनोजिया इस चुनाव जीतेंगे तो निच्चिती इस च्छेत्र में विकास होगा जनता इस बात को भली वाती जानती हैं कि राकिश कनोजिया पत्रकाहरें लोगों समय पर मदद भी वो करती रहे हैं और जब पार्शच बन जाएंगे निच्चिती इस च्छेत्र के अंदर समस्यां का भी निदान होगा इस वक्त हमारे साथ मौझूद हैं बीजीपी प्रद्याची हैं बेता दिवाकर जिन्होंने अपनी जीत दर्ज किये मीडिया के माध्यम से आगरा की जन्ता को धन्यवाद देती हूं अपने भारती अंता पार्टी के सभी कारे करता को धन्यवाद देती हूं कि उन्होंने पूरी लगन और मेहनत के साथ जुरून के साथ कारे किया है आज साथ भी बार भारती अंता पार्टी का कमल आगरा में भी बागी है नई प्रोजेक्ट अभी बागी है ने बागी है दो मेने बाद मुझसे पूछिएगा कि क्या प्रात्मिक्ता रहे जनता का प्यार और आशिरवाद जिस प्रकार से योगी मोदी पर है अपनी बेहन हम्लता दिवाकर को जिनौन उन्होंने आशिरवा जो दिया है उनका प्यार और आशिरवा जिस प्रकार से बारतिय अंता पाटी पर बरसा है मैं उनको विश्वास दिलाती हूं कि ऐसे इसी प्रकार से मैं हमेशा आगरा की जनता की सेवा करती रहूँगी इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जिशान एहमेशा जुट चुके है तो जिशान भाजपा की जो मेर बनी है तो उनका पहला क्या प्रात्मिक्ता क्या रहेगी उनके कारें मेर बनने के बाद इस बिल्कुल मैं आपको बता दू जो आगरा माहपौर बनी है हमलता दिवाकर वो आगरा गिरामिर से पहले विजायक भी रह चुकी है बिजायक के बाद उनका 2022 में विजान सावा चुनाव में टिकेत कट गया था पिर उसके बाद उनको मेर प्रतियाती बनाया गया और आपको बता दें कि आगरा में माहपौर प्रतियाती ने हिए वारी जीद आसी किये उनकी प्राध मिश्ता हैं जो उन्हों सबी आग्राबातियों को और की सिनेतोर को धन्यवाद भी दियाएगी इस ख़बर पर ज्यादा जानकारी के लिए धन्यवाद जिशान वहीं अमबेटकर नगर में जिला अधिकारी के आदेशों की खुले आम धजिया उड़ रही है बताते चले की डियम के आदेशों को दरकिनार करते हुए जुलूस और पत्थर बाजी की गई बताते चले की नगर पंचायत इल्तिफात गंज सपा से शमा परवीन ने जीत दर् हारे हुए भाजपा के प्रत्याशी के घर पर हंगामा भी काटा सपा के अध्यक्ष समा पर्मीन के समर्थक द्वारा हारे प्रत्याशी भाजपा से रेनु देवी के घर पर पत्थर बाजी की गई पूरी घटना सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई है हंगामा करने वाली एक पुर्थाना शेत्र नगर पंचायत इल्तिफाद गंज का बताया जा रहा है। सक्त हिदायत था कि जीतने के बाद कोई भी जलूस नहीं निकाला जाएगा। चाहेंगे कि यहां का वो चारों तरफ का वो नजाना दिखाएं आखिर की तरीके से के यहां अर्दस्थानिक बल समेत लोकल पुलिस और अस्थानिये पुलिस मवजूद है शुरच्छा बहुत था चार चौबंद हैं और कुछ लोगों को गरफ्तारियां भी की गई जो उप हमना पताएं हम सरकार से अंडोड करना चाहते हैं कि इसमें उचित कारवाई किया जाए इन लोगों ने जीत में होस्खो बैठे क्या मांग है आपकी पत्थरबाजी भी हारे हुए परत्यासी जो कंडिडेट है रेनी वर्मा के घर पत्थरबाजी मंदी परतर में भी केवे कि इसमें सरकार को चाहिए उचित कारवाई किया जाए जिससे के वोजे से इन लोगों का मनुबल गिरे नहीं तो हमेशा आइसे करते रहेंगे जैसे कि यहां के अस्थानिये लोगों का कहना है कि वो अपने आपको आसुरचित महसूस कर रहे हैं ऐसे में यहां पर परियाप मातरा में हलकि फोस्त तैनात मुस्ताजी तैनात देखी जा सकती है चौकसी हम मुस्ताजी लेकिन हर एक पहलूँ पर उच अधकारियों की प्रिशाशन की तरफ से जुलूस निकाननी को लेकर पूरी तरह से प्रतिबंद लगा दिया गया ता उसके बाद भी इतनी बड़ी लापरवाही सामने आई है क्या कुछ कदम उठा रही यह प्रिशाशन जी आपको जानकारी के लिए बता दे कि आतन रूप में जिले अधिकारी ने नगर निकार चुनाओ मादगारना होने से पहले ही आतन रूप में बता दिया था कि कोई भी जिले में जुलूस नहीं निकलेगा जिनको मान जिनकी आधितों की खुले आम धजियां उड़ाई जाए यहां तक की मंदिर परतर जो राम निला गराउंड जैसे कि तस्वीरों में भी साप देखा जा पकता है आपिसी सदीख्ये किस्ते जो आप सपा के अधिका नगर इलफाद ने जो आध्यक्त मौदूद्या मौदूद्या में है वाग्त तमा परविन पर्विन इनके गर्विन पर्विन इनके लिए जा रहा है तो यह पूरे पूरे तरीके से अधिदों में कहें तो यह महूल बिगाडने का कहीं एक पूरा काम किया जाया है इतने अगर कहीं ने कहीं तो जिलाजकारी के आदेशों का कोई भी नग्ना आधर होता नहीं दिखाई पर जो जी किन किन का नाम अभी तक सामने आया है जैसे के 16 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी जो सलाकों के पीछे है अन लोगों को प्लिस का दावा है कि अन लोगों के उपर भी नकिल काशी जाएगी पुलिस चापे मारी कर रही लेकिन आपके जानकारी के लिए सबसे आहम चीज बता जानकारी के लिए धन्यवाद राहूल वहीं और रहिया में कोईले से भरी माल गाड़ी में आग लग गई आग लगने की सूचना ततकाल फायर ब्रिगेट को दी गई फायर ब्रिगेट द्वारा और रहिया के दिभियापूर पर गेल एंटी पीसी से तीन गाड़िया घट पर पहुंची वहां पहुंचकर पहले इलेक्ट्रिक लाइन कटवा कर आग पर काबू पाया गया वहीं जान हनी फायर ब्रिगेट द्वारा आग पर काबू पाया गया ग्यात हुआ कि यह गाड़ी जो है दिन दायाल उपाद है रिल्वी स्टेशन मुकल सराय से आ रही थी और तुखला का बाद जा रही थी तो फिलाद इसमें कोई जन्हानी नहीं है सब सामाने आको पूर्ण समुझा दिया गया माल गाली दिन द्याल से चलकर टुगल का बा के अत्कारी तेजवीर सिंग्मा उन्टी टीम द्वारा आख को उन्हाने का पूरा प्रियास किया जाता है वही आख बलकने पर फार्विकेट के अत्कारियों द्वारा दिब्यापूर एंटीपीसी को सुचना देगी सुचना पाकर कहुंची एंटीपीसी की गाली वह और जाकी फार्विकेट की गाली ने मिलकर आख पर काभू पाया प्रैम टीवी के लिए जैने तक रिपोर्ट और यह आख वही चंदौली में बड़ा हाथसा हो गया हाथसे में एक की मौत और एक यूवा गंभी रुप से घायल बताया जा रहा बताते चले कि नैशनल हाइवे पर पहले से खड़े ट्रेलर में बालू लदे ट्रक ने जोरदा टक्कर मार दी धाई घंटे की कड़ी मशक्कत और एस्क्यू अप्रेशन के बाद कैबिन में फसे चालक को भार निकाला गया वही घायलों को अस्पताल ले जाते समय चालक की मौत हो गई बताते चले कि बिह तो दुलगटना हुआ है कैसे हुआ है चला रहते हैं तो सो रहता पीछे क्या आप क्या है ट्रक में क्या करते हैं अच्छा कौन चला रहते हैं अच्छा तो फिर क्या हुआ है कैसे एक्सिजिएंट हुआ था मैंने दिखा नहीं तो अच्छा आप सो रहते हैं वही फरिदाबाद में दोदिवसी राज स्तरिय किक बॉक्सिंग चैंपियंशिप 2013 का कैबिनेट मंतरी मूलचन सर्मा ने शोबारम किया हरियाना किक बॉक्सिंग संग और फरिदाबाद की बॉक्सिंग संग दोरा आयोजन किया जा रहा है प्रदेश के 500 खिलाडी इस प्रत् चैंपियंशिप के शरुवात की और खेलों को राज स्तरी आयोजन पर प्रयासों की सरहाना की और बढ़ाई भी दी मैं सम्तों जी को बढ़ाई दूँगा और इंडिया किक चंपियन के अध्यक्स है और फिदास से इनकी सरुवात किया जिप परदेश का किक बॉक्सिंग आज़ाई जिन फिदाद में रखना है और जिसी सरुवात की है किस तरह बच्चों को पने सहत का स्वास्त का द्यान सब्सक्राइब करना किस हालात में है उससे कि पर दूस्मन हो इस तरह कि प्रद्धालों के लिए एक बड़ी खुश खबरी सामने आए बता दे कि फत्य पुर्जिले में विश्विका सबसे उचाए 108 फिट का मागंगा का मंदिर बनने जा रहा है जिसके भूमी पूजन के लिए भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर महींद्र नात पांडे और डिप्रिसीयम रजेश पाठक के साथ कैबिनेट मंत्री सुतंत्र देव सिंग और मुक्य सचेवुत दुर्गा संकर मिश्रा कल महारिसी भ्रगू की तपोस थली भिटो संकर्ब सिद्धाम के नाम से यहां बहुत बड़ा एक मंदिर का निर्मार किया जा रहा है जहां पर बच्चों के लिए सब्सक्राइब के ब्योस्ता की जा रही है गुजरार के आईस स्री पांडे जी द्वारा ये बहुत बड़ा काम किया जा रहा है जो निशितूर से फटेपुर जनपत के लिए और खासकर पिटवरा के लिए एक बहुत दूर्गामी युजना सामित होगी इससे यहां की छे लोग यहां पर आएंगे गंदाजी की नेचे का इस थाल है गंदाजी के पास की मंदिर बन रहा है और बहुत सिर्द मंदिर का निर्माड़ यहां हो रहा है इसके लिए मैं पांडे जी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ वही नगर निगाए चुनाव के परिणामों के साथ ही करनाटक राची का परिणाम भी घोशित हो चुका है करनाटक में कॉंग्रेस पार्टी ने अपनी सरकार बना कर विजय प्राप्त की इस सिलसले के तालुक से जिला संभल असमौली विधानसभा छेत्र से पूर्व कॉ मर्थकों और कॉंग्रेस कारिकरताओं के साथ करनाटक की जीत का जश्न मनाया एक दूसरे को मिठाई खिला कर मुबारक बात भी दी मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि हम करनाटक की जनता को बहुत-बहुत मुबारक बात पेश करते हैं जिन्होंने भारती जनता कन्नाटका में हमारी कांग्रेसी सरकार मनी है उसकी खुसी में उसमें हम मिठाई लोगों को खिला करके खुसी का इजहार जाहिर कर रहे हैं हमें बहुत बड़ी खुसी है जो कन्नाटका जन्ता ने कांग्रेस को चुना और वीजे भी सरकार को वहांजा उखाल के फैका है यह बहुत बड़ी हिम्मत और गर्व की बाद है हमारे रहो जी कहते थे वहीं फरिदाबाद में करनाटक चुनाव को लेकर केंदरे राजमंतरी कृष्ण पाल गुर्जर एक कारिकरम में शरकत करने के लिए पहुँचे वहां कारिकरम में कृष्ण पाल गुर्जर बोले हार की समिक्षा होगी उन्होंने कहा कि 2024 में दुनिया की कोई भी ताकत प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी को बनने से नहीं रोक सकती कॉंग्रेश चाहे कितना भी दुस्प्रचार कर ले लेकिन 2024 में प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ही बनेंगे आईए देखते हैं कि क्या कुछ कहा उन्होंने और देखेए जैसें से प्रधारमंत्री जी का यह संकल्प है किस देश में लोगों को सस्ती और अच्छी दवाईयां मिलें कि आज इस मेहगाई की यूग में लोगों को इलाज कराना उसके बाद मेहगी दवाईयां लेना उनकी पहुच से बार था तो दवाईयां आम आदमी की पहुच में हो इसलिए ऐसी जैन्रिक दवाईयां पूरे देश में मोजी के स्टोर खोले गए हैं और प्राइवेट स्टोर खोल रहे हैं वहीं अगली खबर गाजियाबाद से है जहां दो कारों में सवार यूवुको का वीडियो वाइरल हो गया है जिसमें रोड पर हुर्दंग करते हुए नजर आ रहे हैं बताते चले कि ट्विटर पर पुलिस के अधिकारियों को टैग कर कारवाई की मांग की गई है पुलिस ज कार सवार यूवुको की हुर्दंग करते हुए वीडियो वाइरल हो रही है तो इस पे पुलिस क्या कुछ कारवाई कर रही है अब बता दूं का जिए बातार कई बार ऐसा देखा गया है कि जो उर्दंगाजी है यानि कि जो रील बनाने वाले खास्तोर पर हैं उनको सबस्क्राइब कर रही है जिसमें स्टंगाजी की वीडियो वाइरल होती रहती है लेकिन पुलिस इस पर कोई कारवाई क्यों नहीं कर रही है जी बिलकुल देखे सबसे बड़ा सवाल क्या है कि जिसमें पहले एलिवेटिट पर जब वीडियो वाइरल हुआ करते थे जिसके बाद मीडिया के हाथ में लगते थे उसके बाद पुलिस इस पर संग्यान लेकिती हालागी सथकाल कारवाई हो कि लेकिन कहीं ना कहीं तोर पुलिस के तरफ से जो अगर हम बात करें तो पुलिस के तरफ से कोई बड़ी कारवाई नहीं दिख रही हालाकि कई बार ऐसी रील वाइरल हुई है लेकिन कहीं ना कहीं पुलिस एक्शन में आती है उसके बाद उनके ओपर कारवाई हो कि लेकिन इस खबर पर जारा जानकारी के लिए धन्यवाद प्रवीन वई बंदायू में निकाय चुनाव में जिले की साथ नगर पालिका परिशद में तीन अध्यक्षपत पर भारती जन्ता पार्टी के प्रत्याशियों ने जीत हासिल की है उज्ञानी में पूनम अगरवाल, बिलसी में ज्यान देवी सागर, दाता गंज नैना गुपता ने अपने प्रतिद्वंदी को हरा कर जीत हासिल की बता दे कि नगर पालिका परिशद बंदायू की सीट पर सपा समर्थित निर्दली प्रत्याशी फात्मा रजा ने जीत हासिल की है उत्तरपदेश की खबरों में फिलाल बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोका